tirupati balaji के मंदिर का रहस्य। आज हम आपको तिरूपति बालाजी के रहस्यों के बारे में बताएंगे जिन्हें जानकर आप हैरान रह जाएंगे। तिरूपति बालाजी को भारत के सबसे अमीर देवताओं में से एक माना जाता है। यहाँ देश से ही नहीं विदेश से भी लोग तिरुमला की पहाड़ी पर भारी संख्या में आते हैं। ऐसा माना जाता है कि यहाँ भगवान तिरूपति बालाजी अपनी पत्नी पद्मावती के साथ तिरुमला में निवास करते हैं। यहाँ के स्थानीय लोगों का कहना है यहाँ सच्चे दिल से मांगी गई हर मुराद पूरी होती है और जब किसी भक्त की दिल की मुराद पूरी होती है तो वह यहाँ आकर अपने बालों का दान भी करते हैं। भगवान तिरूपति बालाजी को वेंकटेश्वर, श्रीनिवास और गोविंदा के नाम से भी जाना जाता है। तिरूपति बालाजी का यह चमत्कारी मंदिर आंध्र प्रदेश के तिरुमला पहाड़ पर बना है। यहाँ होने वाले चमत्कार के कारण यह मंदिर विख्यात है। यहाँ से कई मान्यताएं जुड़ी हुई है जिन्हें जानने के बाद आप सोचने पर मजबूर हो जाएंगे। ऐसा कहा जाता है कि वेंकटेश्वर जी की मूर्ति पर लगे बाल बिल्कुल असली है। यह बाल आपस में कभी उलझते नहीं हैं और हरदम मुलायम रहते हैं। कहते हैं जब 18वीं शताब्दी में मंदिर की दीवार पर ही कुछ लोगों को फांसी दी गई थी तब इस मंदिर को पूरे 12 वर्ष के लिए बंद कर दिया गया था, क्योंकि उस समय वहां के राजा ने 12 लोगों को मौत की सजा दी थी और उन्हें मंदिर के गेट पर लटका दिया था। अगर आप भगवान तिरूपति बालाजी की मूर्ति पर कान लगाकर सुने तो आश्चर्यचकित हो जाएंगे, क्योंकि जब आप कान लगाएंगे तो आपको समुद्र की आवाजें सुनाई देंगी और इसी कारण बालाजी की मूर्ति हमेशा ही गिली रहती है। मंदिर में मुख्य द्वार के दरवाजे के दाईं ओर एक छड़ी है। कहा जाता है इसी छड़ी से बालाजी के बाल रूप में पिटाई की गई थी, जिस कारण उनकी ठोड़ी पर चोट लग गई थी। तब से लेकर आज तक उनकी ठोड़ी पर हमेशा से ही चंदन का लेप लगाया जाता है ताकि उनका घाव भर जाए। अगर आप भगवान तिरूपति बालाजी की मूर्ति पर कान लगाकर सुने तो आश्चर्यचकित हो जाएंगे, क्योंकि जब आप कान लगाएंगे तो आपको समुद्र की आवाजें सुनाई देंगी और इसी कारण बालाजी की मूर्ति हमेशा ही गिली रहती है। मंदिर में मुख्य द्वार के दरवाजे के दाईं ओर एक छड़ी है। कहा जाता है इसी छड़ी से बालाजी के बाल रूप में पिटाई की गई थी, जिस कारण उनकी ठोड़ी पर चोट लग गई थी।
तब से लेकर आज तक उनकी थोड़ी पर हमेशा से ही चंदन का लेप लगाया जाता है ताकि उनका घाव भर जाए। बालाजी के इस मंदिर में एक दिया हमेशा ही चलता रहता है, इसमें ना कभी तेल डाला जाता है और ना ही घी। आश्चर्य की बात तो यह है कि कोई नहीं जानता कि यह दिया कब और किसने जलाया था। जब आप बालाजी की मूर्ति को गर्भगृह से देखेंगे तो भगवान की मूर्ति मंदिर के गर्भगृह के मध्य में दिखाई देगी, लेकिन जब आप इसे बाहर से देखेंगे तो पाएंगे मूर्ति मंदिर के दाईं ओर स्थित है। बालाजी की प्रतिमा पर एक खास तरह का पचाई कपूर लगाया जाता है। अगर इसे किसी भी पत्थर पर चढ़ाया जाता है तो वह कुछ समय बाद ही चटक जाता है। मंदिर में मूर्ति पर जितने भी फूल, पत्ती और तुलसी के पत्ते चढ़ते हैं, वह सब के सब भक्तों को न देकर पीछे स्थित एक जल कुंड में विसर्जित किया जाता है। प्रत्येक गुरुवार के दिन तिरूपति बालाजी को पूर्ण रूप से पूरी मूर्ति पर चंदन का लेप लगाया जाता है और जब उसे हटाया जाता है तो वहां खुद व खुद ही माता लक्ष्मी की प्रतिमा उभर आती है। ऐसा क्यों होता है, यह आज तक नहीं पता चल पाया है। भगवान तिरूपति बालाजी को प्रतिदिन नीचे धोती और ऊपर साड़ी से सजाया जाता है। मंदिर से 23 किलोमीटर दूर एक गांव है। उस गांव में बाहरी व्यक्ति का प्रवेश वर्जित है। वहां पर लोग नियम से रहते हैं। वहीं से लाए गए फूल भगवान को चढ़ाए जाते हैं और वहीं की वस्तुओं को चढ़ाया जाता है, जैसे दूध, घी और मक्खन आदि। तिरुपति मंदिर में भक्तों द्वारा बहुत ही दान किया जाता है। मान्यतानुसार इस मंदिर में दान करने की परंपरा विजयनगर के राजा कृष्णदेव राय के समय से ही चली आ रही है। राजा कृष्णदेव राय इस मंदिर में हीरे, सोने और चांदी का दान किया करते थे।